Microsoft Excel के आज के वीडियो में हम जानेंगे एक ऐसा shortcut की जिसके द्वारा आप बड़े से बड़े dataset में कुछी seconds में formatting की जा सकती है ये हमरे पास एक dataset है जिसे हम format करना चाहते हैं इस तरह से, इस तरह से या फिर इस तरह से इस तरह की formatting आप अपने dataset में कुछी seconds में apply कर सकते हैं डेटा चाहे कितना भी बड़ा हो इसके लिए data range की किसी भी single cell को select करेंगे और keyboard से shortcut की Alt OA press करेंगे जैसे ही आप Alt OA press करेंगे तो इस तरह की auto format की window open होगी जिसमें आपको अलग-अलग तरह की formatting के option मिलेंगे हम यहाँ पर arrow की use करेंगे और जो भी format हम apply करना चाहते हैं उस format पर आ जाएंगे माल लीजिए हम ये colorful one formatting apply करना चाहते हैं अपने dataset में तो हमने इस formatting option को select कर लिया है और अब keyboard से enter press करेंगे तो जैसे ही आप enter press करेंगे तो data में same formatting apply हो जाएगी auto format window में दिए गए किसी भी format option को हम select कर सकते हैं और dataset में apply कर सकते हैं एक अन्य format हम यहाँ पर apply करेंगे फिर से तो undo के लिए ctrl z press करेंगे और फिर से keyboard से alt o a press करेंगे तो फिर से यहाँ पर auto format window open हो गी है अब यहाँ पर हम ये classic two format को select करेंगे और keyboard से interface करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस dataset में same formatting apply हो गया है तो अभी के लिए बस इतना ही नमस्कार